How you can score well in your board exams. आज आप लोगों को अपनी इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा। Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I am Janvi और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं tips to get full marks in your board exams. Hundred percent कैसे ला सकते हैं आप लोग, और जो एवरेज हैं, जो topper हैं, सबके लिए ये वीडियो है। टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के बच्चों के लिए वीडियो है। देन ये कुछ मैंने वीडियोस अपलोड की हुई हैं अपने चैनल पे, इनको आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिव्यूज़ हैं इन पर। हमारा सबसे नंबर वन टॉपिक आता है, नंबर वन चीज़ है फिगर आउट योर सिलेबस। अपना सिलेबस का हमें पता होना सबसे ज़रूरी चीज़ है। आपके, आपको अपने सिलेबस में क्या आता है, क्या नहीं आता है, क्या आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है, किस चैप्टर की कितनी वेटेज है, किस चैप्टर्स में से कितने क्वेश्चन आएँगे, बहुत ज़रूरी है आप लोगों के। आप लोग कहाँ सही कर रहे हैं, कहाँ नहीं कर रहे हैं, आप लोगों को कितना आता है, कितना नहीं आता है, ये जानना बहुत ज़रूरी है गाइज़। देन हमारा सेकंड पॉइंट आता है बुक सिलेक्शन। सही बुक का पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप topper हैं, आप लोग पढ़ाई में बहुत अच्छे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप एन सी ई आर टी अवॉइड करेंगे या फिर आप बिल्कुल एवरेज हैं या बिल्कुल आपको कुछ नहीं आता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सीधा रिफ्रेशर पर चले जाएंगे। एन सी ई आर टी सबसे ज़रूरी है, मेन फोकस एन सी ई आर टी पे ही होना चाहिए। देन क्वेश्चन बैंक्स पे जाना चाहिए, उसके किसी भी और बुक पे। सबसे पहले एन सी ई आर टी को कवर करना है, क्योंकि एन सी ई आर टी आपका बेस क्लियर करती है और सबसे बोर्ड्स में क्वेश्चंस एन सी ई आर टी में से ही आते हैं ज़्यादातर। देन आप लोगों को एन सी ई आर टी के सारे एग्जाम्पल्स और सारी बुक एक्सरसाइज प्रैक्टिस करनी है, ज़रूरी है वो। देन हमारा नंबर थ्री आता है टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। आप किस सब्जेक्ट को कितना टाइम दे रहे हैं, अपने आप को भी रिलैक्स रखना, अपने माइंड को भी रिलैक्स रखना और अपने हर सब्जेक्ट को कवर अप भी करना है। ऐसे नहीं कि मैथ्स करना है तो मैथ्स ही करेंगे, कुछ और कर रहे हैं तो वही सब्जेक्ट लेके बैठे रहेंगे, नहीं। अपना टाइम स्मार्टली डिवाइड करिए, वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। देन हमारा फोर्थ पॉइंट आता है मेक योर ओन नोट्स। अपने खुद के हैंड रिटन नोट्स होना बहुत ज़रूरी है और फ्लो चार्ट बनाकर पढ़िए, सबसे आसान रहेगा फ्लो चार्ट बनाकर पढ़ना और याद भी रहेगा। देन हमारा नंबर फिफ्थ आता है explain your answers to others और योरसेल्फ। आपने जो पढ़ा है या तो वो खुद को समझाइए या किसी और को समझाइए। कोई topper बच्चा है वो किसी एवरेज बच्चे को लेके बैठ सकता है, अपने फ्रेंड को लेके बैठ सकता है, उनको समझाइए। आप लोगों को वो आंसर पक्का याद हो जाएगा, दिमाग में सेट हो जाएगा। देन चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मुझे फॉलो कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, इतना तो कर ही सकते हो ना यार। देन सिक्स्थ पॉइंट आता है हमारा डोंट गेट डिमोटिवेटेड। बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है कि कोई कह दे तुम नहीं कर पाओगे, तुमसे नहीं हो रहा, नहीं, तुम कर सकते हो और तुम कर लोगे। देन अपनी लेजीनेस को अवॉइड करना है कि यार अभी मन नहीं कर रहा, बाद में करूँगा, नहीं, अभी करना है तो अभी ही करना है।
देन क्वेश्चन आपका पॉइंट सेवन आता है practice sample papers most important है, किसी को कुछ नहीं आता, एक महीने में पास हो जाएगा वो सैंपल पेपर करके। तो टॉपर्स के लिए तो ये बिल्कुल सबसे अच्छी चीज़ है, इनको ज़रूर कर लेना। देन ब्लू प्रिंट ज़रूर पता होना चाहिए आपको, हर सब्जेक्ट का ब्लू प्रिंट कैसा पेपर आता है। Thanks for watching this video. I am so blessed to have you. All the best for your exams. Please channel को सब्सक्राइब कर देना, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना। Stay blessed, stay happy. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना। देन आप लोग कुछ ब्रेन ट्रिक्स भी यूज़ कर सकते हैं और लास्ट में मैंने आप लोगों को सारी समरी दी है, देख लेना।